नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ एक नए नक्शे के साथ। ये नक्शा आपको 27 फीट 6 इंच बाई 24 फीट में देखने को मिलेगा। इसमें हमने 2 कमरे का डिज़ाइन किया है और इसमें दो बाथ एंड Toilet के लिए दो बाथरूम एंड Toilet और एक Kitchen और Dining और हॉल एरिया मैंने डिज़ाइन किया है। एक एक करके मैं सारी जानकारी बताऊंगा इस नक्शे के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस तरह से इस नक्शे का टॉप व्यू है, तो आप देख पा रहे होंगे। और मेन दरवाजे की बात करें तो हमने इसमें साढ़े तीन फीट का मेन दरवाज़ा जो कि एंट्री के लिए मैंने डिज़ाइन किया है। मेन डोर से जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं तो आपको Drawing Hall कुछ इस तरह से देखने को मिल रहा होगा। Drawing Hall की साइज़ की अगर बात करें तो चौदह फीट बाई दस फीट का हमने Drawing Hall का एरिया रखा है। डिटेल में आपको अगर बताएं तो ये हमने चौदह फीट का इसका लंबाई रखा है, ये चौदह फीट का हमने रखा है और ये दस फीट का कुछ इस तरह से मैंने डिज़ाइन किया है। जहाँ पे हमने फर्नीचर का कुछ इस तरह से सेटअप किया हुआ है, तो आप देख पा रहे होंगे सोफ़ा के लिए मैंने इस तरह से डिज़ाइन किया है और इस जगह पे मैंने टीवी के लिए कुछ इस तरह से टीवी यूनिट के लिए जगह डिज़ाइन किया है। Drawing Hall से ही आप देख पा रहे होंगे तो पहला बेडरूम जो कि मैंने एक दरवाजे का इस तरह से डिज़ाइन किया है, जो कि एक फर्स्ट बेडरूम है। और इस बेडरूम के अगर साइज़ की बात करें तो ये ग्यारह फीट छः इंच बाई दस फीट का, जो कि फर्स्ट बेडरूम कुछ इस तरह से मैंने डिज़ाइन किया है। साढ़े ग्यारह फीट बाई दस फीट का हमने, जो कि फर्स्ट बेडरूम है। Drawing Hall से ही आप आ, Kitchen और Dining के लिए कुछ इस तरह से दरवाज़ा देख पा रहे होंगे। और Kitchen और Dining मैंने इस तरह से कंबाइंड डिज़ाइन किया है, जहाँ पे आपको एक ओपन एरिया मतलब Kitchen के बैक डोर भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे। इस सेकेंडरी डोर इस तरह से आपको डालने का इससे एक फ़ायदा है कि आप Drawing Hall से मतलब Kitchen का अगर कुछ सामान लाना चाहते हैं तो Drawing Hall में आप इंटर नहीं कर सकते, मतलब नहीं करना चाहते हैं तो आप साइड से भी इस तरह से एंट्री कर सकते हैं Kitchen के लिए, जिसके लिए आपको O T, O T S थोड़ा सा मतलब सॉरी ऑफसेट आपको थोड़ा सा रखना पड़ेगा बिल्डिंग में। तो इस तरह अगर दो दो फीट का वो जगह रखते हैं ऑफसेट तो आप इजीली यहाँ से Kitchen में एंट्री कर सकते हैं। तो Kitchen के अगर साइज़ की बात करें तो ये हमने यहाँ पे साढ़े सात फीट का रखा है और टोटल लंबाई इसकी बात करें तो ये तेरह फीट का हमने इसका डिज़ाइन किया है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे हमने साढ़े सात फीट का जो कि किचन प्लेटफॉर्म के लिए मैंने इस तरह से डिज़ाइन किया है। यहाँ पे आपको साढ़े सात फीट का देखने को मिल रहा होगा, जो कि मैंने किचन प्लेटफॉर्म के लिए इस तरह से सिंगल प्लेटफॉर्म का डिज़ाइन करते हुए डिज़ाइन किया है। और जहाँ पे मैंने सिंक का और गैस स्टोव के लिए कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया है। डाइनिंग एरिया में इसी में कंबाइन हमने डिज़ाइन किया है किचन के साथ में ही। और ओवरऑल इसकी लंबाई की बात करें तो ये तेरह फीट का हमने इस तरह से डिज़ाइन किया है इसका। ये दूरी हमने तेरह फीट का इसमें रखा है। तो कुछ इस तरह से डिज़ाइन था कंबाइंड किचन एंड डाइनिंग के लिए। आगे हम बात करते हैं इसमें टॉयलेट एंड बाथ के लिए, जो कि एक कॉमन टॉयलेट एंड बाथ है। कंबाइंड मैंने इस तरह से डिज़ाइन किया है, जो कि डब्ल्यू सी वाटर क्लोजेट चार फीट बाई नौ फीट का हमने इस तरह से डिज़ाइन किया है। डिटेल में आपको बताएँ तो ये चार फीट का हमने इसका चौड़ाई रखा है और ये जो दूरी है ये हमने नौ फीट का रखा है। आगे हम बात करते हैं इसमें सेकेंड मतलब दूसरे बेडरूम के बारे में, जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ से आ, मैंने दरवाजे का, जो कि साढ़े तीन फीट का जनरली आप दरवाज़ा रखें बेडरूम के लिए अच्छा रहता है। तो ये सेकेंड बेडरूम रहा। और इस बेडरूम की साइज़ की बात करें तो ये दस फीट बाई नौ फीट का हमने इस बेडरूम का डिज़ाइन किया है। इसी बेडरूम में हमने एक अटैच बाथ एंड टॉयलेट के लिए कुछ इस तरह से आप देख पा रहे होंगे डिज़ाइन किया है। टॉयलेट एंड बाथरूम के लिए मैंने ढाई फीट का दरवाज़ा मतलब इस तरह से ओपनिंग के लिए जगह रखा है। ये काफ़ी स्टैंडर्ड साइज़ का एक ढाई फीट और दो फीट सात इंच के करीब आप रख सकते हैं दरवाजे के लिए, इस तरह से जगह सफिशियंट होता है इतना। और ये अटैच है तो कुछ इस तरह से डब्ल्यू सी वाटर क्लोजेट। और इसकी साइज़ की बात करें तो ये छः फीट बाई चार फीट का हमने इस तरह से डिज़ाइन किया है। तो कुछ इस तरह से ये छः फीट का लंबाई होने वाला है और ये हमने चार फीट का, जो कि combined sorry attach toilet and bath के लिए इस तरह से मैंने डिज़ाइन किया है। तो कुछ इस तरह से ये नक्शा था और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने फ़ोन पर रख सकते हैं, जो कि साढ़े सत्ताईस फीट बाई चौबीस फीट में मैंने काफ़ी कम जगह में इस तरह से आप अपने घर के लिए नक्शा डिज़ाइन करवा सकते हैं। तो चलिए बहुत ही जल्द मिलेंगे एक नए नक्शे के साथ, और अभी के लिए बस इतना ही। Take care, bye.